मैं हूं मुज्तबा। आज हम Differential Approximation करेंगे और इसमें जो क्वेश्चन टाइप है वो कुछ डेसिमल में ज़ीरो का इस्तेमाल ज़्यादा लग रहा है, तो इसको ज़रा देखते हैं। तो ये है under root zero point double zero three seven. हमेशा ये याद रखिएगा कि अब जैसे ये दो डिजिट हैं, ये दो डिजिट में कोशिश ये करें जो भी नंबर हों उनमें जो स्क्वायर रूट वैल्यू है स्क्वायर की वो नज़दीक तरीन आनी चाहिए। मसलन ये थर्टी सेवन है तो अगर फाइव का स्क्वायर करें तो ट्वेंटी फाइव आएगा, सिक्स का स्क्वायर करें तो थर्टी सिक्स आएगा और थर्टी सिक्स नज़दीक है थर्टी सेवन के। तो ये हमें कन्वीनियंट है कि हम थर्टी सेवन का इस तरह का रूट लें कि वो होल नंबर फिगर हमें एक्स की वैल्यू में मिल जाए, तो हम थर्टी सिक्स ले लेंगे ताकि वो रूट जब निकालें तो वो एक नंबर हमारे पास आ जाए। तो let start, let y is equal to under root x. अब हमने ये तो ले लिया, लेकिन x की वैल्यू क्या लिखेंगे? X की वैल्यू लिखेंगे zero point double zero three six और डेल्टा x की वो लिखेंगे zero point triple zero one. One इसमें ऐड करें तो सेवन हो जाएगा, तो point three double zero three seven आ जाएगा। तो हमारे पास डेल्टा एक्स आ गया। हमें ये भी मालूम है कि अगर हम d y by d x तो हमारे पास आएगा one upon two under root x. यहाँ तक तो उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। आगे चलते हैं। Delta y is equal to f x plus delta x minus f x. अब इसकी वैल्यू क्या है? एक्स प्लस डेल्टा एक्स की एक्स है double zero three six decimal के साथ और डेल्टा एक्स है ट्रिपल ज़ीरो वन। तो हम इसको रूट में वही नंबर लगाएंगे जो क्वेश्चन के स्टार्ट में zero point double zero three seven minus under root x की वैल्यू क्या है zero point double zero three six. Delta y, delta y is equal to zero point double zero three seven, ये ऐसे ही रहेगा। इसका हम रूट निकाल सकते हैं। दो ज़ीरो का रूट में एक ही वैल्यू आएगी और थर्टी सिक्स सिक्स आ जाएगा। इसका ज़ीरो आ जाएगा और इसका सिक्स आ गया। Under root zero point double zero three seven is equal to zero point zero six plus delta y. Delta y अपनी जगह पे रहा, minus zero point zero six transform हो गया, ट्रांसपोर्ट हो गया, उधर शिफ्ट कर दिया, तो ये प्लस सिग्नेचर के साथ आ जाएगा। इसको हम इक्वेशन वन का नाम दे देते हैं। हमें मालूम है कि dy is approximately equal to delta y. So therefore dy is equal to dy by dx delta x. Dy is equal to dy by dx क्या है हमारे पास? One over two under root x delta x. Dy is equal to one upon two x की वैल्यू हमारे पास कितनी है? Zero point zero three six, zero point double zero three six into delta x कितना है? Zero point triple zero one. So d y is equal to, इसको मल्टीप्लाई कर लें, zero point triple zero one over two into zero point zero six. D y हमारे पास आ जाएगा zero point triple zero eight three. ये हमारे पास डी वाई की वैल्यू आ गई। अब हम इसको सब्सटीट्यूट कर देंगे। Substitute the value of dy in equation one. वो क्या है हमारे पास? हमारे पास zero point double zero three seven root में और zero point zero six plus zero point triple zero eight three. Sum up कर लेंगे, zero point zero six ज़ीरो एट थ्री। ये किसकी वैल्यू आ गई रूट में? Zero point double zero three seven की। ये आपके पास आंसर आ गया, यानी कि इसका रूट आ गया। एक और क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इस सेंस में है कि अभी तक जो क्वेश्चन हमने किए हैं उनमें इंक्रीमेंट की वैल्यू जो है वो पॉजिटिव या नेगेटिव थी। यहाँ पे जो हम कर रहे हैं क्वेश्चन, इसमें पावर नेगेटिव है। तो पावर नेगेटिव है, इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे? जैसे बाकी क्वेश्चन किए हैं वैसे ही करेंगे, एज सच कोई इशू नहीं है। So let y is equal to x to power one over five, sign किसका है? माइनस का। तो अब ये थर्टी थ्री है। अब थर्टी थ्री नंबर जो है, अगर हम अगर थ्री का टेबल पढ़ें तो थ्री एलेवन थर्टी थ्री आ जाएगा, तो ये तो हम इसका रूट नहीं निकाल सकते हैं। तो हम ऐसा एक्सपोनेंट इस्तेमाल करना चाहेंगे जिसकी पावर फाइव आ जाए, तो two is the best. Thirty two का मतलब टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू सिक्सटीन, सिक्सटीन टू थर्टी टू। तो ये हमारे पास बेस सेम है, तो जो एक्सपोनेंट या पावर है वो फाइव हो जाएगी, तो टू की पावर फाइव हो जाएगी, तो हमारे लिए ये आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे हम x is equal to thirty two और डेल्टा x जो है वो वन, तो सम अप करेंगे तो ये हमारे पास थर्टी थ्री हो जाएगा। D y by d x is equal to minus one over five x minus six over five. इसको आसान लिख लें, minus one over five x six over five. ये हमारे पास d y by d x. हमें मालूम है कि delta y is equal to f x plus delta x minus f x. वो क्या है हमारे पास? हमारे पास थर्टी थ्री, क्योंकि x plus delta x, x हमारे पास थर्टी टू है, डेल्टा एक्स वन है, तो सम अप करेंगे थर्टी थ्री हो जाएगा, minus one over five minus thirty two minus one over five, thirty three minus one over five minus, इसको एक स्टेप और कर लेते हैं, टू की power five minus one over five, ये फाइव और ये फाइव कैंसिल हो गया, तो ये टू की पावर माइनस वन बची। इसको कैसे लिखेंगे?
इस तरह हाफ हो जाएगा। ये डेल्टा वाई, तो thirty three minus one over five is equal to one over two plus delta y. मुझे उम्मीद है यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी। अब हम आगे क्या करेंगे, इसको इक्वेशन वन का नाम दे देते हैं ताकि जब हम उसको हल करने जाएं तो हमारे लिए आसान हो। हमें मालूम है कि d y is approximately equal to delta y, therefore d y d over d x into delta x, d y is equal to, अब d y over d x जो है वो हम यहाँ निकाल चुके हैं, minus one over five x six over five, और डेल्टा एक्स क्या है हमारे पास, वन है, minus one over five x की वैल्यू क्या है, थर्टी टू, और थर्टी टू को हमने अभी टू की पावर फाइव कहा था, तो हम यहाँ पे ब्रैकेट में टू की power five over six over five into one, one over five, ये फाइव और ये फाइव, ये डिनोमिनेटर का है, ये न्यूमरेटर का है, तो टू की पावर सिक्स बच गई। वन ओवर फाइव, टू की पावर सिक्स का मतलब ये फाइव थे, एक और सिक्स कर लें टू, तो ये टू की पावर सिक्स हो जाएगी यहाँ तक, टू की power six, two four eight sixteen thirty two sixty four, तो ये सिक्सटी फोर हो जाएगा। तो ये d y, five four ज़ा ट्वेंटी, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी टू, तो डी वाई हमारे पास क्या आ गया, three twenty. Substitute the value of dy in equation 1. Equation 1 क्या है, 33 power minus 1 over 5 equal to 1 over 2 1 over 320.
इसको आप डिवाइड कर लें तो ये आ जाएगा zero point four nine seven thirty three power minus one over five. इसको ज़रा चेक कर लीजिएगा। वन फिफ्टी वन यानी कि हमने थ्री ट्वेंटी को डिवाइड किया टू से तो ये 160 आ गया और 320 320 से डिवाइड होगा वन आएगा तो 160 sixty minus one equal to one fifty nine divide by 320 gives you point four nine seven. ये हमने कंप्लीट कर लिया।